नमस्कार, आप देख रहे हैं the HD news और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। झारखंड विधानसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद भी raghubar das ने एक बार फिर से saryu rai पर निशाना साधा है। क्या है पूरा मामला, इस पर हमको तमाम जानकारी देंगे हमारे सहयोगी इस वक्त नवनीत हमारे साथ मौजूद है। क्या है पूरा मामला?
देखिए दिव्या, बिल्कुल झारखंड विधानसभा चुनाव परिणाम आने के बाद भी जो raghubar das और saryu rai के बीच 36 का आंकड़ा चल रहा था और उसकी परिणति ये हो चुकी है कि raghubar das चुनाव हार चुके हैं और saryu rai ने उनको उन्हीं के अखाड़े में शिकस्त दी है।
तो कहीं ना कहीं, अ, नवनीत जी, ये अनुमान लगाया जा रहा था कि जिस तरह से इनकी हार हुई है उसके बाद ये जो 36 का आंकड़ा है उसमें कमी देखी जाए।
देखिए बिल्कुल ये ही कयास लगाया जा रहा था कि अब जब raghubar das चुनाव हार गए हैं तो दोनों के रिश्तों में जो तल्खी है उसमें थोड़ी तल्खी कम होगी, लेकिन वो तल्खी कम नहीं हो रही है, तल्खी बढ़ती जा रही है। और कल जब ranchi से raghubar das जमशेदपुर से ranchi से जमशेदपुर लौटे तो उन्होंने जब मीडिया से मुखातिब हुए तो उन्होंने कहा कि कुछ जयचंदों की वजह से पार्टी की शिकस्त हुई है और उसके बाद saryu rai ने भी उनके ऊपर हमला बोला है, पलटवार किया है। और saryu rai ने उनके ऊपर यह भी आरोप लगाया है कि saryu rai पिछले एक सालों से झारखंड के इंटेलिजेंस ब्यूरो के द्वारा उनकी जासूसी करा रहे थे। saryu rai से कौन लोग मिल रहे हैं, saryu rai किसके saryu rai किसके साथ जा रहे हैं, किन लोगों से उनकी मुलाकात हो रही है, उन तमाम चीजों का आंकड़ा जो है वो झारखंड की सरकार रख रही थी और कहीं ना कहीं ये तमाम इंटेलिजेंस इनपुट raghubar das को दिया जा रहा था। ये saryu rai ने बड़ा आरोप लगाया है। देखिए बिल्कुल ये पूरी झारखंड की सियासत के तमाम लोग जानते हैं कि raghubar das और saryu rai के बीच रिश्ते कभी भी सामान्य नहीं रहे हैं। दोनों के बीच रिश्तों में काफी तल्खी रही है और ये तल्खी जो है चुनाव के बाद भी लगातार जारी है। और देखिए बिल्कुल मुख्यमंत्री ने के हार के बाद जमशेदपुर और पूरे कोल्हान क्षेत्र में घमासान मचा हुआ है, जहां saryu rai लगातार पार्टी पर कई आरोप लगा रहे हैं। वहीं अगर बात करें तो बीजेपी ने भी हार के बाद जो है वो घमासान जो है वो मचा हुआ है। और बीजेपी के माना जा रहा है कि बीजेपी के 26 मंडल अध्यक्ष जो पूर्वी सिंहभूम में काम करने वाले 26 मंडल अध्यक्षों को हटाने की तैयारी पार्टी ने कर ली है। उनके ऊपर आरोप है कि ये तमाम लोगों ने raghubar das के समर्थन में काम किया। तो ये तमाम चीजें वजह है जिससे
नवनीत जी, परिणाम आने के बाद, झारखंड विधानसभा के परिणाम आने के बाद जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस किए raghubar das और उन्होंने ये कहा कि ये बीजेपी की हार हमारी हार है, तो इसको किस नजरिए से?
देखिए बिल्कुल इस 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 बात से तो कोई इनकार कर ही नहीं सकता है कि ये हार बीजेपी की हार है, ये वाकई जो पराजय हुई है झारखंड में वो raghubar das की जिम्मेवारी बनती है। क्योंकि raghubar das को पार्टी ने पूरी आज़ादी दी थी, किसको चुनाव में टिकट देना है, किसको खड़ा करना है, क्या एजेंडे होंगे, तमाम चीज़ों को ठीक करने की जिम्मेवारी पार्टी ने raghubar das को दी थी और उसके लिए पार्टी ने पूरी आज़ादी दी थी। raghubar das ने जैसे चाहा वैसे कैंपेनिंग किया, जैसे चाहा जिनको चाहा वैसे उम्मीदवार बनाया, तो बिल्कुल इस भूमिका से वो पीछे हट नहीं सकते। अब उनके लिए स्थितियां जो है वो बेहद चुनौतीपूर्ण है। लेकिन saryu rai को जिस तरह उन्होंने घेरने की कोशिश की कि कुछ लोगों ने पार्टी के अंदर ही भीतरघात किया, जिसमें saryu rai का भी नाम शामिल है, हालांकि पार्टी ने उनका टिकट काटा था, लेकिन saryu rai का साफ तौर पे ये कहना कि सरकार पिछले एक साल से वहां के इंटेलिजेंस एजेंसियों के माध्यम से, IB के माध्यम से उनकी लगातार इनवे-, इन, उनकी जासूसी करा र-, करा रही थी, तो ये बड़ा गंभीर आरोप बनता है।
इन्वेस्टिगेशन
और जाहिर तौर पे saryu rai ने कुछ तथ्य भी रखे हैं, सिर्फ उन्होंने कहा नहीं है, कुछ तथ्य भी रखे हैं कि कब कब उन्होंने खुद, अ, अ, राज्यपाल से एक बार मिलने गए, उन्होंने कहा है, और वहां पे एक अधिकारी उनकी रिकॉर्डिंग कर रहा था, उन्होंने जब उससे पूछा तो उन्होंने कहा कि एक एडीजी स्तर के अधिकारी ने उन्हें ये काम करने के लिए बोला है।
जी,
तो ये तमाम तथ्यों के साथ saryu rai ने अपनी बातों को रखा है। तो हम एक चीज देख रहे हैं कि झारखंड में इतना उथल-पुथल होने के बाद भी जो माना जा रहा था कि, अ, saryu rai और, अ, raghubar das के बीच अब जब हार जीत हो चुका है तो ये रिश्तों में तलखियां जो है वो दूरी है वो कम होगी, लेकिन वो कम नहीं हो रही है, वो बढ़ रही है और ये अभी और सियासी रंग दिखलाएगी।
वो कम होगी।
जी दिव्या।
तो आपने देखा कि झारखंड विधानसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद भी वार पलटवार खासकर saryu rai और raghubar das में जारी है। फिलहाल द एचडी न्यूज में इतना ही, आप बने रहिए द एचडी न्यूज के साथ।